नमस्कार, मैं हूं आपके संग nityam मंत्र यंत्र तंत्र vastu के विशेष कार्यक्रम के साथ। सावन के महीने में हम सभी भगवान शिव की पूजा करते हैं। पूजा में भगवान शिव को कई चीजें अर्पित करते हैं, जैसे कि जल, गंगा जल, इसके साथ साथ बेलपत्र भी अर्पित करते हैं। बेलपत्र के साथ साथ हम लोग चंदन का इत्र अर्पित करते हैं, साथ में जो हमारे ईख का रस है उसे भी अर्पित करते हैं। इसके साथ साथ अक्षत अर्पित करते हैं, धतूरा अर्पित करते हैं, बहुत सारे ऐसी चीज़ है जो अर्पित करते हैं। लेकिन भगवान शिव की जब पूजा करते हैं तो पूजा में बेल पत्र अर्पित करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है। बिना बेल पत्र का भगवान शिव की पूजा अधूरी मानी जाती है। लेकिन बेल पत्र के अलावा कई ऐसे पत्ते होते हैं जिसे चढ़ाने से भगवान शिव अति प्रसन्न हो जाते हैं। आज हम बात करेंगे कि बेलपत्र के अलावा आप क्या-क्या चीजें, क्या-क्या पत्ते आप शिवलिंग पर अर्पित कर सकते हैं, और ये सारे पत्ते बहुत आसानी से आपको मिल जाते हैं। जब भी आप भगवान शिव की पूजा करते हैं, घर में करें या मंदिर में करें, कहीं भी करें, आप इन पत्तों से भगवान शिव की पूजा करें। शिवलिंग पर ये पत्ता आप अवश्य ही अर्पित करेंगे। किस पत्ता को अर्पित करने से क्या लाभ की प्राप्ति होगी, इसके बारे में चर्चा करेंगे। जो पत्ते मैं आपको बता रहा हूं, ये चीजें आपको आसानी से मिल जाती है। और जब भी आप भगवान शिव की पूजा करने जाएं, सोमवार के दिन, सावन के सोमवार या अन्य दिन पूजा करते हैं, तो ये चीजों, इन चीजों को अपने पूजा में आपको जरूर ही शामिल करना चाहिए। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे भगवान शिव को बहुत प्रिय होते हैं ये आठ तरह के पत्ते, इन्हें आपको अवश्य अर्पित करना चाहिए, आपकी मनोकामना पूर्ण हो सकती है। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। सबसे पहले बात करते हैं बेलपत्र का। भगवान शिव को बेलपत्र अर्पित करके उन्हें आप बहुत जल्द प्रसन्न कर सकते हैं। ऐसा मानते हैं कि बेलपत्र भगवान शिव के तीन नेत्रों का प्रतीक माना जा, माना जाता है। सावन के महीने में भगवान शिव और माता पार्वती को एक साथ बेलपत्र अर्पित करने से, चढ़ाने से सुख, समृद्धि, धन, ऐश्वर्य और शांति प्राप्त होता है। जब भी आप शिव जी की पूजा करें, शिवलिंग की पूजा करें, तो तीन पत्ते वाले बेलपत्र आपको अर्पित करना चाहिए। बेलपत्र कहीं से भी टूटा फूटा नहीं होना चाहिए। बेलपत्र का जो चिकना हिस्सा है वही आपको अर्पित करना चाहिए। जो चीजें आप शिवलिंग पर अर्पित करेंगे, जो पत्ता अर्पित करेंगे, बेलपत्र या कोई अन्य पत्ता अर्पित करेंगे, पत्ता अर्पित करने से पहले भगवान शिव को जल की पतली धारा आपको अर्पित करना है। उसके बाद बेलपत्र अर्पित कीजिए, उसके बाद फिर से जल की धारा अर्पित कीजिए। आप अर्पित करते समय ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय इस मंत्र का मन ही मन जाप भी करते रहें।
अब जानते हैं कि दूसरा पत्ता क्या है जिसको चढ़ाने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं। देखिए, भांग के पौधे का पत्ता। भगवान शिव ने समुद्र मंथन के दौरान निकले विष को अपने गले में धारण करके नीलकंठ कहलाए थे। ऐसे में भगवान शिव को भांग के पौधे का पत्ता जरूर चढ़ाइए। शिवलिंग पर भांग चढ़ाने से हमारे मन के विकार और बुराइयां दूर हो जाती है। आप भांग के पत्ते हो, भांग हो, इसे शिवलिंग पर अर्पित कीजिए। तीसरी चीज है समी पत्र। भगवान शिव को समी के पत्ते भी बहुत ज्यादा प्रिय होते हैं। ऐसे में सावन में शिवलिंग पर अभिषेक करने के बाद, जल से अभिषेक करने के बाद समी के पत्ते को अवश्य ही आपको अर्पित करना चाहिए। अगर आप सावन में भगवान शिव को शनि की जो पौधा है, जिसे हम समी पत्र बोलते हैं, अगर ये पौधा इसका पत्ता आप अर्पित करते हैं तो भगवान शिव के साथ साथ शनिदेव की कृपा भी आपके ऊपर बनती है। शनि की जो भी समस्या आपके जीवन में है, शनि की साढ़े साती है, ढैया है या कोई अन्य समस्या आपको शनि दे रहा है, तो इससे आपको निश्चित रूप से निजात मिल जाएगा। तो ये समी पत्र आप निश्चित रूप से आप अर्पित कीजिए। चौथी चीज है दुर्वा। ऐसा मानते हैं कि दुर्वा में अमृत का अंश होता है। भगवान शिव और उनके पुत्र गणेश जी को दुर्वा बहुत ही ज्यादा प्रिय होता है। भगवान शिव को दुर्वा अर्पित करने से अकाल मृत्यु का भय दूर हो जाता है। इसीलिए आप दुर्वा भी भगवान शिव को सावन में जरूर अर्पित कीजिए। ये चीजें बहुत आसानी से मिलती है। जब भी आप पूजा करने जाए तो इन चीजों को साथ में लेकर के जाए और इन्हीं चीजों से आप पूजा कीजिए। इसके अलावा जो चीज आप अर्पित करना चाहते हो वो चीज तो आप अर्पित करें ही, साथ में ये चीज भी आपको अर्पित करना चाहिए। अब जो अगली चीजें है वो है धतूरे का पत्ता। शिव पुराण के अनुसार शिव जी को धतूरा बहुत ज्यादा प्रिय है। ये पत्ते या धतूरा शिवलिंग पर चढ़ाने से भक्तों के सभी बुरे विचार नष्ट होते हैं और आपका सोच भी सकारात्मक होता है। इसीलिए धतूरे का पत्ता हो या धतूरा हो, इसे शिवलिंग पर जरूर ही अर्पित करना चाहिए। पीपल का पत्ता, ऐसा मानते हैं कि पीपल में त्रिदेव का वास होता है। पीपल के पत्तों पर भगवान शिव का वास होता है। भगवान शिव को पीपल के पत्ते अर्पित करने से ग्रहों के दोष दूर होते हैं और घर परिवार में सुख समृद्धि आती है। तो अगर आपके जीवन में कोई ग्रह दोष है, कोई ऐसा ग्रह है जो समस्या दे रहा हो, तो आप क्या कीजिए, पीपल का पत्ता लीजिए, इसे भगवान शिव शिवलिंग को आप अर्पित कर दीजिए। निश्चित रूप से आपकी समस्या दूर होगी, घर में सुख समृद्धि भी आती है। अगला है आक का पत्ता या आक का फूल। देखिए, आक के फूल और आक का पत्ता दोनों ही शिव जी को बहुत ही ज्यादा प्रिय है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि भगवान शिव की पूजा में बेलपत्र आपको अर्पित करना चाहिए, उसी तरह से आक का फूल और आक का पत्ता, ये दोनों चीज भगवान शिव की पूजा में निश्चित रूप से आपको शामिल करना चाहिए। आप मंदिर जाते हैं, घर में पूजा करते हैं, ये चीज़ आसानी से मिल जाती है। ये चीज़ें आप शिवलिंग पर अर्पित कीजिए। जो भक्त भगवान शिव को आक के पुष्प और पत्ते अर्पित करते हैं, भगवान शिव उसके दैहिक, दैविक और भौतिक सभी तरह के कष्ट दूर कर लेते हैं। ये आप ध्यान रखिए, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसीलिए आक का पत्ता, आक का फूल आप शिवलिंग पर सावन में अवश्य अर्पित कीजिए, खास करके सावन के सोमवार को। आम का पत्ता जीवन में सुख सौभाग्य के लिए भगवान शिव को आम के पत्ते अवश्य ही अर्पित करना चाहिए। आपने देखा होगा किसी भी शुभ कार्य में आप अपने घर के मेन गेट पर भी आम के पत्ते का तोरण लगाते हैं। ऐसे में शिवलिंग पर अगर आप आम के पत्ते अर्पित करते हैं तो भगवान शिव इससे प्रसन्न होकर के आपके सारे दुर्भाग्य दूर कर देते हैं, साथ ही धन लाभ की संभावनाएं बढ़ जाती है। इसीलिए आप सावन में शिवलिंग की पूजा में आम के पत्तों का भी इस्तेमाल कीजिए, इससे भी आपको लाभ होगा। मैं आपको फिर से बता दूं, जो चीज़ भी आप अर्पित करते हैं पहले जल की धारा अर्पित कीजिए, उसके बाद ये चीज़ें आप अर्पित कीजिए, फिर से जल की धारा अर्पित कीजिए। और जो कुछ भी आप अर्पित करते हैं मन ही मन ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, इन मंत्रों का जाप भी करते रहें। इस तरह से अगर आप शिवलिंग पर ये पत्ते अर्पित करते हैं सावन के महीने में हर दिन या कम से कम सावन के सोमवार को, तो निश्चित रूप से आपकी इच्छा पूर्ण होती है। ये पत्ते भगवान शिव को बहुत ज़्यादा प्रिय होते हैं। इन पत्तों से आपको निश्चित रूप से शिवलिंग की पूजा करना चाहिए सावन में। इसके अलावा आप जो दूसरी चीज़ है, जैसे अक्षत है, इत्र है या गन्ने का रस है, गुड़ है, पंचामृत है, ये चीज़ें भी आप अर्पित कीजिए, लेकिन साथ में ये चीज़ भी आपको शामिल करना चाहिए। इससे निश्चित रूप से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज मैंने आपको बताई कि सावन के महीने में भगवान शिव को किन पत्तों से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और क्या पत्ते अर्पित करने से क्या आपको लाभ की प्राप्ति होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों सगे संबंधों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी सावन के महीने में इन पत्तों से भगवान शिव की पूजा अगर करेंगे तो उसके जीवन से सारी दुख तकलीफ दूर होगा और धन का आमदनी भी होगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।